प्यारे बच्छों आप सभी का सवागत हैं बच्छों आप सभी अपने परिवार के साथ सकुसल होंगे ये कामना हम करते हैं बच्छों अभी हमने बाते करेंगे थे प्निलाट्य डवलप्म हें कि कैसे हम अपने प्रियाल्टिय को planting करे तो उसी से जुड़ी हुई आज एक और टॉपिक पर उन्हों डिसक्रस करेंगे बाते करेंगे कि कैसे हमने परस्टनाल्टी को निखा रहे तो बच्चो यह जो टॉपिक है यह टॉपिक है कि आपके नाम में कितना पावर है आपका जो नाम है वो कितना यूसफुल है कितना पावरफुल है और यह आपके परस्टनालिटी पो कितना एफेक्ट करता है इस पर हम लों आज बाते करेंगे तो बच्चो इस संसार में नाम ही वो चीज है जो हमें एक दूसरे से अलग करती है हम इंसाम देखने में इखी तरह दिखते हैं चेहरा रंग रूप, दो आखे सब कुछ बहुत बार होता है कि जुर्वे भाई रहेंगे तो दोनों का सब चीज़े सेम मिलेंगी लेकिन नाम वो होता है जो सब को अलग करता है और हर इंसान को अपना नाम बहुत पसंद है चाहें वो चपरासी हो, चाहें वो किसी भी बड़े पत पे हो कमिस्नर हो, आईएस हो, सब को अपना नाम पसंद होता है सब चाहते हैं कि लोग उनके नाम से ही बुलाए अक्सर हम ये गल्ती करते हैं कि जब्भी लोगों से बात करना होता है तो हम उनके नाम को भूल जाते हैं कि हम सोचते कि नाम याद करने में क्या है बस हम ऐसे ही बुला सकते हैं लेकिन यह बहुत ज़ादा खतरणाग हो सकते हैं यह आपकी personality को यह दिखाता है रहे हैं या फिर उसके नाम के उच्छारण में अगर आप गलती करते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि आप उसको ज्यादा वैल्यू नहीं देट तो बच्चों यह नाम के साइकॉलजी का यूज आज के समय में बहुत ज्यादा होता है आपने देखा होगा कि जब भी आप पर क्या होता है कि आपका नाम लिखा जाता है जो कप रहेगा उस पर आपका नाम लिखा जाएगा तो कप पर नाम लिखने का में मतलब यही होता है कि आपको का जब नाम लिखा जाता है तो आपको लगता है मुझे अलग तरीके से इज्जत मिला है इतने जादे लोगों म आपके psychology के साथ वो बहुत जादा खेलेंगी, वो क्या करेंगी, जब भी आपको मिलेंगी, जब भी आपको कोई product sell करेंगी, तो उसे आपका नाम लगा रहेगा, इसे ग्रहत बहुत जादा प्रभावित होते हैं, तो नाम जो होता है, वो हर इंसान को पसंद है अपना, हर इं जो संगितकार आते थे, वो जो गानग आते थे, अगर उसमें राजा महराजा का नाम ले लिए, उनकी बढ़ाई कर दिये, तो बहुत खुस हो जाते थे, उसको बहुत जादा इनाम देते थे, उनको इनाम इसलिए भी देते थे, कि ये जो गाना ही है, हमारे नाम कर दो, इ हमें क्या करना है कि अगर हमें अपनी परस्नालिटी को एक्ट्रेक्टिव बनाना है अगर हमें अपने परस्नालिटी को निखारना है तो हमें क्या करना है कि हमें जब भी हम किसी से भी मिले, तो उस इनसान का नाम हम याद रखें कोर्सिस करें कि उस इनसान को नाम से बुलाएं जितने भी बेड़े बिजनेसमें होते हैं उनसे आप जब भी मिलिएगा, अगर आपने उनसे एक बार मिल चुके हैं उसके बाद जब भी आप मिलेगा तो आपको नाम से ही बुलाएंगे आप किसी पद पे रही है वो आपको नाम लेके ही बुलाएंगे तो जिनका व्यक्तित तो बहुत आकर्सक होता है जो बहुत एक्टरेक्टिव होते हैं वो क्या करते हैं यूज़ Each technology के यूज़ करते हैं वह जब भी मिलेंगे नाम के दware aree मिलते है और यू बर आच से निहीं पुराने समय से चला रहा है और इंसान कि ए psychology रही है कि हमेंㅇ जब भी हमारा नाम भुलाया जाता है तो बहुत प्यारा रगता है अब उस इंसान के और खीचे चले जाते है जैसे अगर सो बच्चे हैं सो बच्चों में से सिक्षक सिर्फ आपका नाम लेता है कि बच्चे जो भी रमेश, मुकेश, जो भी कहिक अगर आपको बुलाता है आपका तहरी इस सिक्षक को मेरा नाम याद है मेरे बारें में पता है तो उस सिक्षन के प्रत्य आप ज्यादा आकर्षित होते हैं और बच्चो इस चीज का आपने देखा हूँ कि आपकी गार्जेन भी बहुत यूज करते हैं जैसे अक्सर आपके गार्जेन आपसे कहीं कहा रहे पढ़ो पढ़ाई करो बड़ा ओफिसर बनो तो आप उनसे पुछेंगे क्या फिर बड़ा ओफिसर क्यों बनना है क्यों पढ़ाई करना तो कहेंगे आपसे कि जब तुम बड़े ओफिसर बनोगे तो नाम रौसन होगा मेरा नाम रौसन होगा गाओं का नाम रौसन होगा जीले का नाम रौसन होगा तो मेर मकसद यहां पर देखेंगा नाम के पढ़ें तो अपना व्यद्थित और आकर्षित बनाने के लिए हमें क्या करना है जब भी हम लोगों से मिलें जितना ज़्यादा लोहों का नाम याद रखें कि उतना ज़्यादा वह आपसे प्रभावित होंगे जब भी आप officer बनेगे जब आप किसी company के मालिक बनेगे तो वहाँ पर आपको क्या करना है बच्चो कि अपने छोटे करमचारी और बड़े करमचारी सभी का नाम आपको याद रखना है ये आपकी personality को निखारने में बहुत मदद करेगी ऐसी तरह से खटना हम आपको बताते हैं बच्चो कि इवर क्या होगा कि इनसान गया मॉल में वहां से कुछ उसने और किया तो जब उसने और किया तो जो salesman महिला थी जैसे बर्गर और किया तो salesman जो महिला थी उसने बहुत जाता धिहान नहीं दिया किसी तरह से उसको बना के जल्दी जल्दी और दे दिया और बड़े गुस्से में क्योंकि उसको बहुत जादा काम करना था यह चीज़े दो बार हुई उसके साथ तिसरे बार जब वो गया इंसा तो उसने जाए कि उस महिला का नाम से बुलाई कि मिस्टर रीना मिस्टर जो भी नाम था उनका उनको कहा कि आप कैसी है क्या हाल है तो जैसे वो नाम से बुलाई वो चकित हो गई कि यह इंसान हमारा नाम कैसे रांता है यह हमें इंसान नाम से बुला रहा है इसका मतलब हमें इंपोर्टेंस दे रहा है, हमें और उसे अलग कर रहा है, तो फिर उसने क्या कि कि जो उसे बर्गर बनाते है उसका just double उसे बना के दिया, तो ये इंसान का नेचर होता है, कि जब भी कोई इंसान आम से बुलाता है तो हम उसके प्रति और दया भावना, जा फिर उसके प्रति कि हम बहुत प्रभावित हो जाते हैं, तो बहुत बार आपने देखा होगा बच्चों कि बड़ी बड़ी जो business होती है जैसे एक कंपनी Unilever अब हमें लगता है कि अरे हिंदुस्तान यूनिलेवर इंडिया कि है चलो कुछ प्रोडक्ट अपना ले ले खरें लेकिन हकिकत क्या है कि ये जो कंपनी है ये आपकी विदेशी कंपनी है ये जहां पर भी जाती है वहां पर क्या करती कि उस देश का नाम अपने पीछे लगा तो वहां के लोग प्रभालत होते हैं, उसने तो नाम लगाया हुँडुस्तानी यूलिवर है तो जाहिच से बात है हमारी कंपवनी है हमारी देश के कंपनियों तरह हम बहुत जादा उसको पर्चस करते हैं लगे हकीकत क्या है हकीकत तो विदेश किंपनियों वह आपके साइकोलोजी के साथ खेल लए है वह आपके नाम का यूज करें तो वहां पर आपको खीचे चले जाते हैं क्योंकि वहां पर आपको अपना देश का नाम दिखता है इसे तरफ से आपको बहुत जगा जाएगे हमें क्या करना है कि अगर हमें बहतरीन अपनी परस्नालिटी को बनाना है तो हमें लोग का नाम याद रखना होगा अब यह याद करने के क्या टेकनिक है जब भी आप लोगों से मिले तो उनके नाम को एक बार दो बार आप पूछे कि आपका नाम क्या है जब उसे बुलाएंगे तो बहुत जादा प्रभावित होगा आपसे बच्चो हम सभी आपके साथ है कभी भी किसी तरह की कोई समस्या है आप हमें कॉल कीजिए और आप बहतरिन अच्छे से रहिए घर में और कभी भी बात करने की ज़रुवत हो बच्चो किसी भी तरह का प्रस्ण आपके मन में आप हमसे जब चाहें बात कर सकते बच्चो फिर हमनों मिलेंगे अगले वीडियो में बाते करेंगे की अपनी प्रस्नालिटी का और कैसे बहतरिन निखारे और कैसे बहतरीन बना इसके बारे में उन्हों बाते करें बच्चो